हेलो एवरीवन, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे अपना चैप्टर सेकंड राज्य और राष्ट्र का पार्ट टू। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि आपको इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर डिस्क्रिप्शन की वेबसाइट पर मिल जाएंगे और ये video political science class twelfth के NIOS के बच्चों के लिए बनाई जा रही है। तो चलिए फिर अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हमारे टॉपिक का नाम है राज्य। राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु राज्य है, परंतु इसे गलत तरीके से राष्ट्र, समाज और सरकार के पर्यायवाची की तरह उपयोग किया जाता है। राज्य शब्द का प्रयोग राज्य प्रबंधन तथा राजकीय सहायता आदि के लिए भी किया जाता है, जैसे कि भारतीय संघ के राज्य, अमेरिका को बनाने वाला पचास राज्य। परंतु राजनीति विज्ञान में हम इस शब्द का प्रयोग अलग प्रकार से करते हैं। इसका एक विशेष अर्थ होता है कि राज्य की संकल्पना की कुछ परिभाषाएं निम्नलिखित हैं। तो यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि राज्य होता क्या है। राज्य उस संगठित इकाई को कहते हैं जो एक सरकार के अधीन आती है, जहाँ पर एक समुदाय होता है, एक सरकार शासन करती है, उसे राज्य कह सकते हैं हम। तो यहाँ पर कुछ महान वैज्ञानिकों ने अपनी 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 लाइनों में राज्य को परिभाषित किया है। राज्य एक निश्चित भूभाग में रहने वाले राजनीतिक तौर पर संगठित लोगों का समुदाय है, ऐसा बलंसली ने कहा है। राज्य एक ऐसे लोगों का समुदाय है जो साधारणतया बड़ी संख्या में हो, जिसका एक निश्चित भूभाग स्थायी अधिकार हो, जो बाहरी नियंत्रण से स्वतंत्र या लगभग स्वतंत्र हो, जिसकी आज्ञाओं का पालन अधिकांश जनता स्वभाव से करती हो, ऐसा गार्नर ने कहा है। गार्नर ने ये बताया है कि राज्य ऐसे लोगों का समुदाय है जहाँ पर बड़ी संख्या में साधारण लोग रहते हुए, जहाँ पर स्थायी भूभाग हो, उनके अधिकार हो, वहाँ पर स्वतंत्रता हो, उसे राज्य कहते हैं। राज्य एक ऐसा क्षेत्रीय समाज है जो सरकार तथा प्रजाओं से विभाजित है, चाहे वे व्यक्तिगत हो या उनके समूह, तथा जिनके संबंधों को एक दमनकारी शक्ति के प्रयोग से मजबूत किया जाता है, ऐसा लास्की ने बताया है। राज्य एक निश्चित भूभाग में कानून द्वारा संगठित लोगों का समुदाय है, जो एक निश्चित भूभाग है, एक जगह है जो निश्चित जगह है जहाँ पर सरकार शासन करती है और एक लोगों का संगठित समूह है, ऐसा वुड्रो विल्सन ने अपने शब्दों में बताया है। राज्य राजनीतिक विज्ञान की एक संकल्पना एवं एक नैतिक वास्तविकता है जो सरकार के अंतर्गत एक निश्चित भूभाग पर निवास करने वाले चंद लोगों में निवास करती है। यह आंतरिक मामलों में लोगों की संप्रभुता व्यक्त करने वाला अंग है तथा बाह्य मामलों में अन्य सरकारों से स्वतंत्र है। तो यहाँ पर राज्य एक राजनीतिक विज्ञान की एक संकल्पना है जहाँ पर चंद लोग निवास करते हैं और ये लोगों के अपने लोगों के अंदर की आंतरिक मामलों को संप्रभुता से व्यक्त करने वाला अंग है राज्य।
और यह बाहरी मामलों में अन्य सरकारों से स्वतंत्र है। मनुष्य एक सामाजिक प्रणाली है और अकेला नहीं रह सकता। जब लोग एक साथ रहते हैं तो अपनी सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, परंतु प्रत्येक व्यक्ति अच्छा और दयालु नहीं होता। सभी बेकार सभी प्रकार के पुरुष महिलाएँ होती है। वे गर्व, दोष, लालच और स्वार्थ की भावनाओं को दर्शाते हैं। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि मनुष्य एक सामाजिक प्रणाली है जो कभी भी अकेला नहीं रह सकता। जब लोग एक साथ रहते हैं तो उनकी बहुत सारी ज़रूरतें होती है, सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं अपनी। तो वहाँ पर आ, सभी लोग एक जैसे नहीं होते, कुछ लोग दयालु होते हैं तो कुछ लोग बहुत क्रोधित होते हैं। बर्क के अनुसार कुत्सित समाज में केवल व्यक्ति विशेष के विभिन्न मनोभावों को ही नहीं, वरन सभी के भावों को एक नियंत्रित में रखने का प्रयत्न करना चाहिए। लोगों के विचारों का नियंत्रण में लाने का सबसे अच्छा तरीका राजनीतिक सत्ता है। ऐसा ऐसा बर्क ने बताया है कि लोगों के विचारों को सामने लाने का सबसे अच्छा तरीका राजनीतिक सत्ता है। इस प्रकार लोग एक सामान्य व्यवहार के नियमों में बंध जाते हैं। क्योंकि वह एक जैसे कानूनों का पालन करते हैं, इसलिए वे एक तरह के समान व्यवहारों के नियम में बंध जाते हैं। यदि इन नियमों का उल्लंघन किया गया है तो उन्हें सजा मिल सकती है। समाज लोगों के साहचर्य की आवश्यकता को पूरा करता है और राज्य इस आवश्यकता से उत्पन्न समस्याओं को हल करने में राज्य का अस्तित्व अच्छे जीवन के लिए है। राज्य क्या करता है? राज्य लोगों के जीवन में हो रही समस्याओं को हल करता है। यह एक प्राकृतिक और आवश्यक संस्था है, जैसा कि अरस्तु ने कहा है, राज्य का उदय जीवन की मूल आवश्यकताओं से होता है। अरस्तु ने अपने शब्दों में ये बताया है कि राज्य का उदय जीवन की मूल, जीवन की छोटी छोटी आवश्यकताओं से होता है तथा यह अच्छे जीवन के लिए निरंतर अस्तित्व में रहता है। अगर हमारे पास राज्य है तो हम अपनी जितनी भी ज़रूरतें रहेंगी, हमारी जितनी भी सामाजिक आवश्यकताएँ रहेंगी तो उनकी हम मांग किससे करेंगे? अपनी राज्य सरकार से करेंगे और राज्य सरकार हमारी उन मांगों को पूरी करेंगी। तो राज्य एक अच्छा जीवन के लिए बहुत ही ज़रूरी है। केवल राज्य के कारण ही कोई व्यक्ति सक्षमता के स्तर तक ऊपर उठ सकता है। यदि कोई सत्ता, संगठन या नियम ना हो तो समाज एक साथ नहीं रह सकता। राज्य भी वही अस्तित्व में आता है जहाँ लोग एक संगठित समाज में रहते हैं। कालांतर में राज्य ना धीरे धीरे सरल तथा संस्था से अब एक जटिल संगठन का रूप धारण कर लिया है, जैसा कि आज कल दृष्टिगोचर है।
राज्य का सार उसके दमनकारी शक्ति के एकाधिकार में है। ये लोगों से आज्ञा का पालन कराने का अधिकार रखता है। परंतु मार्क्सवादियों के अनुसार राज्य एक वर्ग संगठन है, जिसकी रचना संपत्तिशील वर्ग ने गरीबों को सताने और उनके शोषण के लिए किया है। जो मार्क्सवादी थे, उनके विचार से राज्य एक संगठन, एक संपत्तिशाली राज्य एक मतलब एक जो खुद के बारे में सोचता है, राज्य को, राज्य एक ऐसा संगठन है, ऐसा मार्क्सवादी ने बताया है, जिसकी संरचना संपत्तिशाली वर्गों ने की थी गरीब लोगों को सताने में और उनका शोषण करने में। वे राज्य को एक प्राकृतिक संस्था नहीं मानते। उनके अनुसार संपत्तिशील वर्ग ने राज्य की रचना की है। मार्क्सवादी ऐसा मानते हैं कि जो संपत्तिशील लोग थे, उन्होंने ही राज्य की रचना की है गरीब लोगों को सताने में, और वे ही राज्य के स्वामी हैं और वो खुद ही राज्य के स्वामी बन गए। अतः राज्य शोषण का साधन मात्र है। वे एक वर्ग विहीन या साम्यवादी समाज की परिकल्पना परिकल्पना करता है, जिसमें राज्य का अस्तित्व समाप्त हो जाए। हाँ, राज्य के घटक। जैसा कि ऊपर दर्शाया गया है कि राज्य के चार मूल घटक हैं। राज्य के घटक के बारे में अब हम पढ़ते हैं। यहाँ पर राज्य के चार मूल घटक को ऊपर बताया गया था। तो अगला टॉपिक क्या है हमारा? जनसंख्या। राज्य एक मानव संस्था है, लोग ही राज्य का निर्माण करते हैं। राज्य एक मानव संस्था है और लोग ही राज्य का निर्माण करते हैं। अंटार्कटिका एक राज्य नहीं है क्योंकि यहाँ मानव जनसंख्या नहीं है। जनसंख्या इस योग्य होनी चाहिए कि राज्य को वह चला सके, परंतु प्रश्न यह है कि जनसंख्या कितनी होनी चाहिए। जो एक अंटार्कटिका देश है, राष्ट्र है, वो एक राज्य नहीं है क्योंकि वहाँ पर मानव जनसंख्या है ही नहीं। मानव जनसंख्या इतनी होनी चाहिए कि वह एक राज्य का निर्माण कर सके और उसको चला सके। प्लेटो और अरस्तु के आदर्श दो यूनानी शहर एथेंस और स्पार्टा थे। प्लेटो ने एक आदर्श राज्य की जनसंख्या पाँच हजार चालीस निर्धारित की है। अरस्तु ने एक सामान्य विचार बताया है कि किसी राज्य को ना तो अधिक छोटा होना चाहिए, ना तो अधिक छोटा होना चाहिए, ना ही बहुत बड़ा। ये इतना बड़ा हो कि स्वपोषित हो और इतना छोटा हो कि आसानी से शासित किया जा सके। तो यहाँ पर प्लेटो ने बताया है कि जो राज्य की जो एक जनसंख्या होनी चाहिए कम से कम वो पाँच हज़ार चालीस होनी चाहिए, इतनी उन्होंने निर्धारित निर्धारित की थी। और अरस्तु ने एक सामान्य विचार से बताया है कि राज्य को ना तो अधिक छोटा होना चाहिए और ना ही अधिक बड़ा, वह कम से कम इतना हो कि वह अपनी राज्य सरकार को अच्छे से चला सके, अपने राज्य को अच्छे से संभाल सके। रूसो ने यह संख्या दस हजार बताई।
परंतु किसी राज्य में जनसंख्या का निर्धारण एक कठिन कार्य है। आधुनिक समय में भारत और चीन की जनसंख्याएँ अत्यंत विशाल है। किसी राज्य में जनसंख्या का निर्धारण करना एक बहुत ही कठिन कार्य है और आज के समय में भारत और चीन की जनसंख्या सबसे ज़्यादा अधिक है। सबसे पहले नंबर पर चीन आता है, उसके बाद भारत सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश तथा सैन मरीनो जैसे देशों की बहुत कम जनसंख्या है। पूर्व सोवियत संघ जैसे देशों ने बड़े परिवार की माताओं को प्रोत्साहन दिया है। भारत में देशों की बहुत कम है। भारत में बढ़ती जनसंख्या एक बड़ी समस्या बन चुकी है, जबकि चीन न केवल एक बच्चा होने के मापदंड को अपनाया है। मुसोलिनी जैसे तानाशाही ने बड़ी जनसंख्या वाले राज्य को खुलकर प्रोत्साहन किया है। आज भारत में बढ़ती जनसंख्या एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है और चीन ने केवल एक बच्चा होने के मापदंड को अपनाया है। अतः जनसंख्या पर कोई भी सैद्धांतिक या व्यवहारिक सीमा नहीं लगाई जा सकती, परंतु यह इतनी अवश्य होनी चाहिए कि इसमें शासक और शासित वर्ग हो, जो कि राजनीतिक संस्था को सहयोग दे सके। जनसंख्या उपलब्ध भूमि और संसाधनों की समानुपाती होनी चाहिए। यह ध्यान में रहे कि जनसंख्या के अंतरों तथा अन्य साधनों के उतना ही रहने से राज्य के स्वरूप में कोई अंतर नहीं पड़ता। जनसंख्या की गुणवत्ता भी महत्वपूर्ण है। एक अच्छे राज्य के नागरिक स्वस्थ, बुद्धिमान, अनुशासित होने चाहिए। राज्य की जनसंख्या भी महत्वपूर्ण रखती है। एक अच्छे नागरिक होने के कारण उनके बुद्धिमान, अनुशासित होनी चाहिए। उनमें तेजस तेजस्विता के गुण होने चाहिए। जनसंख्या की संरचना भी बहुत महत्वपूर्ण है। एक समान जनसंख्या वाले राज्य आसानी से शासित किए जा सकते हैं। राज्य की जनसंख्या यहाँ पर बहुत ही बड़ी भूमिका निभाती है, क्योंकि अगर जनसंख्या किसी राज्य में बहुत अधिक होगी या फिर बहुत कम होगी तो वहाँ पर शासन करना बहुत ही मुश्किल होगा। उन, उस राज्य को चलाना उतना ही कठिन रहेगा, जबकि एक समान संरचना वाली जनसंख्या वाला राज्य को चलाना, उन पर शासन करना इतना कठिन नहीं होता, उसको अच्छी तरीके से संभाला जा सकता है। हमारा अगला पॉइंट क्या है? भूभाग। जैसे प्रत्येक व्यक्ति राज्य से जुड़ा होता है, वैसे ही प्रत्येक वर्ग गज ज़मीन भी कोई भी राज्य बिना किसी निश्चित भूभाग के नहीं होता। किसी क्षेत्र में एक साथ मिलकर रहना लोगों को बांधता है। इस राज्य क्षेत्र के लिए प्रेम की भावना देशभक्ति उत्पन्न करती है। कुछ लोग इसे मातृभूमि और कुछ इसे पितृभूमि कहते हैं, परंतु अपने राज्य क्षेत्र से सभी का एक निश्चित लगाव होता है।
तो भूभाग क्या होता है? भूभाग उसे कहते हैं जहाँ पर लोग अपना निवास करते हैं, एक समुदाय रहता है, लोग रहते हैं। यहाँ पर भूभाग को बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है और कुछ लोग इसे मातृभूमि, कुछ इसे पितृभूमि भी कहते हैं। भूभाग से ही हमारे अंदर देश भावना, देशभक्ति की भावना उत्पन्न होती है। भूभाग को निश्चित होना चाहिए जिससे कि राजनीतिक सत्ता को अपना अधिकार क्षेत्र मिलता है। कबीलों में राजनीतिक सत्ता दिखाती दिखती थी, परंतु निश्चित भूमि न होने के कारण वे एक राज्य का निर्माण नहीं कर सके। यहूदी भी विभिन्न देशों में रह रहे थे और इसराइल के निर्माण के बाद ही वे एक राज्य बने जिसका एक निर्धारित भूभाग है। निश्चित भूभाग के बिना बाहरी मामलों का संचालन कठिन हो जाएगा। राज्य क्षेत्र यह पहचान करने के लिए आवश्यक है कि कौन सा राज्य दूसरी राज्य की सीमा में घुसने का प्रयास कर रहा है। राज्य क्षेत्र यहाँ पर जो ज़मीन है, जो भूभाग है, भू मिट्टी है, इसको बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है कि कोई राज्य किसी और राज्य में अपनी क्षेत्र सीमा को ना बढ़ा सके। भूभाग छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी, परंतु इसकी एक निश्चित भूमि होती है। यह बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र वाले देश सैनी मरीनो के जितना छोटा भी हो सकता है और भारत, अमेरिका, रूस और चीन के जितना बड़ा भी बड़ा भी। राज्य का आकार उसकी सरकार को भी प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए जो राज्य का जो आकार होता है वह उसकी सरकार को भी प्रभावित करता है। लेट्स एग्जाम्पल की के लिए छोटे राज्यों में एकात्मक सरकार होती है और भारत तथा अमेरिका जैसे बड़े देशों में संघीय सरकार होना अधिक उचित है। जो छोटे राज्य वाले देश होते हैं वहाँ पर एक एकात्मक सरकार होती है, लेकिन जो बड़े राज्य वाले देश होते हैं जैसे कि अमेरिका, भारत, तो वहाँ पर वहाँ पर सरकारें भी बहुत अधिक होती है। भूमि की गुणवत्ता भी बहुत महत्वपूर्ण है। यदि भूमि खनिजों तथा प्राकृतिक संसाधनों से भरपूर है तो यह राज्य को आर्थिक रूप से शक्तिशाली बनाएगी। जो भूमि की जो गुणवत्ता होती है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगर भूमि में काफ़ी अच्छे उपजाऊ हो रहे हैं, खेत है, खनिजों, प्राकृतिक संसाधनों से अगर वो पूरा भरपूर है भूमि, तो वह राज्य को आर्थिक रूप से शक्तिशाली बनाती है। इस यह इस योग्य होनी चाहिए कि लोगों को पर्याप्त भोजन उपलब्ध हो सके। पश्चिमी एशिया के राज्य महत्वहीन थे, परंतु तेल की खोज के बाद वे प्रसिद्ध हो गए। जो पश्चिम एशिया के जो राज्य थे वह महत्वहीन थे, लेकिन तेल की खोज के बाद वे अलग ही मशहूर हो चुके थे। किसी राज्य का क्षेत्र यहाँ पर ऐसा इसलिए बताया गया है क्योंकि तेल की कीमत आज देश भर में बहुत ही बढ़ चुकी है। तो तेल की तेल की खोज के बाद वह प्रसिद्ध हो गए और शक्तिशाली भी। किसी राज्य का राज्य क्षेत्र बड़े होने से उसे युद्ध के समय में युद्ध नीति और सैन्य संचालन में लाभ मिलता है।
किसी राज्य का क्षेत्र बड़ा होने से युद्ध के टाइम पर उन्हें युद्ध नीति में और सैन्य संचालन में लोगों के सैन्य के रहने में उन्हें लाभ मिलता है। बांग्लादेश के निर्माण से पहले पाकिस्तान के दो क्षेत्र बहुत दूर थे, हवाई और अलास्का। अमेरिका के क्षेत्र प्रमुख राज्य क्षेत्र से बहुत दूर हैं। भूमि, जल और वायु किसी राज्य के राज्य क्षेत्र का निर्माण करते हैं। भूमि, जल और वायु किसी भी क्षेत्र के राज्य क्षेत्र का निर्माण करते हैं। राज्य की संप्रभुता पृथ्वी, नदियों और पहाड़ों, मैदानों तथा वायु क्षेत्र के ऊपर होती है। एक निश्चित सीमा तक समुद्र भी राज्य के क्षेत्र का ही हिस्सा है। ये कुछ चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण रखती है राज्य के निर्माण के लिए। हमारा अगला पॉइंट क्या है? सरकार। वह उद्देश्य जिसके लिए लोग एक साथ रहते हैं, उसका अनुभव तब तक नहीं किया जा सकता जब तक कि वह ठीक प्रकार संगठित ना हो तथा निश्चित आचार विचार का पालन ना करते हो। वह संस्था जो इन नियमों और आचार विचारों को लागू करके उनका पालन निश्चित करती है, सरकार कहलाती है। तो यहाँ पर सरकार क्या है? सरकार वह है जो लोगों का ध्यान रखती हो, उनके निश्चित आचार विचार का पालन करती है। वह संस्था जो इन नियमों का पालन करती हो, निश्चित राज्य में रहने वाले लोगों को समान उद्देश्य से समान ज़रूरतों की पूर्ति करती हो तो उन्हें ही सरकार कहते हैं। इसी माध्यम के द्वारा सामान्य नीतियों का निर्धारण किया जाता है और सामान्य रुचियों को बढ़ावा दिया जाता है। सरकार के बिना लोगों में संस्कृति और सामूहिक कार्य की भावना नहीं आएगी। अगर हमारे देश में सरकार ही नहीं रहेगी तो हमारे अंदर देशभक्ति की, ना ही संस्कृति की और सामूहिक कार्य की भावना आएगी। सरकार की अनुपस्थिति में गुटों और दलों के बीच युद्ध एवं अराजकता की स्थिति होगी। अगर हमारे देश में सरकार ही नहीं रहेगी तो सरकार के अनुपस्थिति में जो गुट दल होते हैं उनके बीच युद्धों की अराजकता की स्थिति होगी। अतः एक सामान्य सत्ता की आवश्यकता होती है जहाँ पर लोग व्यवस्थित रह सके। ये मनुष्य जीवन की पूर्व शर्त है। सरकार के बिना राज्य ना तो हो सकता है और ना ही होता है। चाहे सरकार किसी भी रूप में हो, सरकार का होना एक नितांत आवश्यकता है। ये एक राजतंत्र भी हो सकता है जैसे कि ब्रिटेन में और एक गणतंत्र भी जैसे कि भारत में। भारत एवं ब्रिटेन की तरह इसकी सरकार का संसदीय रूप भी हो सकता है और अमेरिका की तरह सरकार एक अध्यक्षीय रूप भी हो सकता है। सरकार एक बहुत बड़ी ही भूमिका निभाती है पूरे देश को संभालने में। सरकार भले क्यों ना किसी भी रूप में हो, अच्छी हो या बुरी हो, लेकिन सरकार का होना बहुत ही ज़रूरी है। सरकार के बिना ना तो राज्य हो सकता है और ना ही लोग शांति से रह सकते हैं।
प्रभुसत्ता। राज्य क्षेत्र के किसी निश्चित भाग में रहने वाले लोग, वह लोग जिनकी अपनी सरकार हो, राज्य नहीं बनाते जब तक कि उनके पास प्रभु संप्रभुता ना हो। राज्य क्षेत्र के निश्चित भाग में रहने वाले वो लोग जिनकी सरकार होती है लेकिन वो राज्य नहीं बना पाते जब तक उनके पास संप्रभुता ना हो। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत के पास संप्रभुता के अलावा राज्य के सभी घटक थे, इसलिए यह एक राज्य नहीं था। प्रभुसत्ता वह शक्ति है जिसके द्वारा राज्य उसके अंदर रहने वाले लोगों से राजनीतिक आज्ञा पालन की अपेक्षा करता है। प्रभुसत्ता होना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि प्रभुसत्ता वह शक्ति है जिसके द्वारा जिसके द्वारा राज्य राज्य के अंदर वाले राज्य सरकार जो राज्य में जो लोग रहते हैं उनसे उन, उनसे नियमों और कानूनों की आज्ञा का पालन करने की अपेक्षा करती है। राज्य को आंतरिक रूप से सर्वशक्तिमान या बाहरी नियंत्रण से मुक्त होना चाहिए। अतः प्रभुसत्ता के दो पहलू हैं। यहाँ पर प्रभुसत्ता के दो पहलू बताया गया है, आंतरिक और बाहरी। आंतरिक प्रभुसत्ता राज्य की सीमाओं के अंदर राज्य का एक अधिकार है। आंतरिक प्रभुसत्ता क्या होती है? आंतरिक प्रभुसत्ता राज्य की सीमाओं के अंदर, राज्यों की सीमाओं के अंदर राज्य का एक अधिकार है। यह सत्ता किसी अन्य राज्य के साथ बांटी नहीं जा सकती। राज्य स्वतंत्र होता है और किसी बाहरी सत्ता की इच्छाओं से प्रभावित रहता है। अतः प्रत्येक राज्य की एक जनसंख्या, भूभाग, सुगठित सरकार और प्रभुसत्ता होती है। इनमें से किसी भी एक घटक की अनुपस्थिति इसके राज्य के दर्जे से इसे वंचित करती है। अतः भारतीय गणतंत्र के 28 राज्य या अमेरिका के 50 राज्य के लिए इस शब्द का प्रयोग भ्रामक है। ये प्रशासनिक इकाइयाँ हैं। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर दे रखे हैं जो मैं आपको अगले पार्ट में करवा दूँगी। सो अभी के लिए धन्यवाद।